आयुर्वेद का सूपरफूट अंडा बालों में लगाने के कई करिस्माई फायदे देखने को मिलते हैं मगर क्या आपको लगाने का सही तरीका पता है एक वार आपको ये तरीका जरूर जाना चाहिए आपके जहडू जैसे बाल बिल्कुल सिल्की होन जाएंगे और घने बालों की चाहत अगर आपकी है तो वो आपकी पूरी होगी पतले बालों को आप अपने मोटा कर सकते हैं और बालों का जो नेचरल कलर है वो आपको बिल्कुल मिल जाएगा अंडे का आपको कौन सा भाग प्रियोग करना चाहिए कौन सा भयाग जादा बहतर है और इसके अन्गिनत जो Hair Mask के तरीके हैं वो कौन kto से तरीके हैं अन्गिनत तरीके के vaisаешь Mask कैसे अफैसे बना सकते हैं यदि आप अपने बालों को गहना करना है लंबा करना है तूटने से बचाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और इस अंडे को इदियाब बालों पर लगा लेते हैं तो उससे होने वाले क्या-क्या नुकसान है आज हम इसी के बारे में इस वीडियों बात करने वाले हैं साथ में जानेंगे कि आयरुवेद में इसको सूपर फूड क्यों माना है और इसके क्या-क्या फायदे होते हैं बेसिकली वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है लेकिन बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग भी होने वाली है आज इस वीडियो के माध्यम से आज आप बहुत कुछ नया सीखने वाले हैं तो प्लीज मेरी आप से रिक नौटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे है तो चलिएगा इंटरस्टिंग वीडियो को बिना देरी के सुरवात करते हैं बेसिकली हाइड्रेसन की कमी आपके बालों को बहुत जादा खराब कर सकती है इसके अलावा बालों की खराब केर रूटीन भी आपके पहत ज्यादा डैमेज करता है आपने बहुत ज्यादा लोगों को महीलाओं पोर पूरसों को अपने बालों में अन्डे का इस्तेमाल करते हुए देखा होगा अंडा नेकेवल आपकी सेहत के लिए बलकि आपकी त्वैचा और बालों के लिए एक कारगर ओस्दी आयरुवेद में बताई गई है और यही बजह है लोग इसे अपने बालों में बहुत जादा इस्तेमाल करते हैं यदि अंडे में जरूरी पोसकता तो बहुत जादा मातरा में होते हैं प्रोटीन इत्यादी होती है जो कि हमारी बालों के लिए बहुत जादा फायदा देती है यदि इसको अपने बालों में हम प्रियोग करते हैं तो करिस्माई फायदे आपके बालों में दिखाएं दे लगते हैं खूपसीरती नेकेवल चहरे से बलकि आपकी लंबे बालों से और बालों से भी आपकी जलगती है इसलिए इसकिन के साथ साथ अपने बालों की भी देख भाल करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। घने और मजबूत बालों की जो चाहत है वो हर किसी को होती है। हालाकि बहुत जादा धूल में रहने की वज़े से प्रदूसरण की वज़े से गंदगी की वज़े से या पुर कुछ स्वास्ते समंधि समस्याओं की वज़े से हमारे बाल अकसर बहुत जादा रूखे हो जाते हैं, बेजान हो जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं और तूटकर ग बेसिकली प्रोटीन बालों की सेहत के लिए बहुत ज्यादा जरूरी होती है क्योंकि अगर प्रोटीन कमी हमारे सरीम होने लगे तो बाल हमारे जहनने शुरू हो जाते हैं साथ में अंडे में omega 3 fatty acid मौझूद होता है जो की बालों की रंगत को बहतर बनाने में काफी जादा मदद गार होता है इसको अपने बालों में प्रियोग करने से जो बालों का texture है वो सही होता है और यह बालों को अंदर से स्वस्त बनाता है और बालों को जो protein मिलनी चाहिए वो proper मातरा में बालों को protein मिल जाती है जिससे आपकी बालों की जो growth भी बहुत अच्छी होती है वो चमकदार बनते हैं और आपके बालों की जो health है वो भी बहुत अच्छी रहती है यदि हम बात करें कि अंडे का जो सफेद वाला भाग है या पीला वाला भाग है वो कौन सा ज़्यादा बहतर है क्योंकि इसके वारे में कोई white वाले को अच्छा बताता है कोई yellow part को अच्छा बताता है तो यद अंडे की जो सफेद वाला जो भाग है वो भी काफी ज़्यादा फायदेमंद होता है और जर्दी जो पीला भाग होता है वो भी ज़्यादा फायदेमंद होता है केवल यह depend करता है कि आपके बालों का नेचर कैसा है आपकी बालों की प्रिकृति कैसी है यदि आपके बाल सामान ने हैं तो आप अंडे के दोनों भाग यानि सफेद भाग भी और जर्दी पीला भाग को भी इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन यदि आपके बाल बहुत जादा ऑईली हैं तो आप उसकी इसकाल पर जो अंडे का सफेद भाग है उसको ही आपको प्रियोग करना चाहिए और जो बालों की लेंथ है लेंथ पर आप पीले भाग का इस्तेमाल कर सकते हैं जर्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन आपको पीले भाग को ओईली बालों में जडबे नहीं लगाना चाहिए यदि हम बात करें कि अंडे लगाने के आपके बालों में क्या-क्या फाइदा दे भेजान नहीं रहते हैं बालों की जो गिरोथ है वह बहुत अच्छी श्राय हमें बालों की क्वौलिटी में काफि ज्यादा सुधार होता है बालों में छमक आती है और बालों में होने वाले जो आप अंडे को अपने बालों में इस्तेमाल करते हैं तो उसके बहुत जवरदस्त फायदे आपको देखने को मिलते हैं यदि हम बात करें कि आपके बाल को आपको घना करना है तो घना करने के लिए आपको अंडे का इस्तेमाल कैसे करना चाहिए सबसे पहले आपको दो अंडे और आदा घंटे बाद आपको हलके गुन गुने पानी से अपने बालों को धुल लेना है इस तरीके को आप हफ्ते में दो बार अपनाईएगा और इस तरह करने से क्या है कि आपके बालों को घना करने में काफी जादा मदद मिलेगी यह बहुती बहतर तरीका है एक बार इस तरह के हेर मास्क में इस वीडियों में बताने वाला हूं, आप अपने सुविधा के अनुसार, उन में से कोई सा भी हेर मास्क अपने बालों के नेचर के अनुसार प्रियोग कर सकते हैं, यदि आपके बाल बहुत जादा रूखे सूखे हैं, तो इसके लिए आप अंडे की ज जैसे कि आप अंडा और एलो वेरा का हेर मास्क इस्तेमाल कर सकते हैं, अंडा और महंदी का हेर मास्क इस्तेमाल कर सकते हैं, अंडा और नारियल के तेल का हेर मास्क इस्तेमाल कर सकते हैं, अंडा और केले का हेर मास्क प्रियोग कर सकते हैं, अंडा और अवोकाडो का हेर मा प्रियोग कर सकते हैं अंडा और कास्टर ओयल का हेर मास्क प्रियोग कर सकते हैं अंडा और बिटामिल के कैप्सुल का हेर मास्क बनाकर प्रियोग कर सकते हैं अंडा और नीवू के रस का हेर मास्क बनाकर प्रियोग कर सकते हैं, इस तरह से ये अंगिनत तरीके के अंडे वाले हेर मास्क होते हैं, अपने सुविधा के अनुसार इसमें कोई सा भी आप प्रियोग कर सकते हैं, और सब्ताय में दो बार हेर मास्क लगाना काफी जादा बहतर रहता है, अपनी बालों की इस्तित को देखते हुए सही तरीके से और अलग-अलग विदी से हेर मास्क का प्रयोग आप कर सकते हैं यदि आप इनके वारे में और डिटेल में जानकारी चाहते हैं या फिर और जादा जानना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे सवाल पूछ सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके वहां भी अपना सवाल पूछ सकते हैं इंस्टाग्राम का जो लिंक है आपको डेस्क्रिप्शन में वह आपका लिंक बिल जाएगा और हेर के संबंद में और बालों के संबंद में पहले भी बहुत सी वीडियो बना चुका हू होता है और इसका जो पीला भाग जो होता जिसको जर्दी के नाम से जानते हैं यह वात दोस्को कम करने वाला होता है और पित और कफ दोस्को बढ़ाने वाला होता है यदि हम बात करें कि जो वात प्रकृति के जो लोग हैं उनको रोजाना अंडे खा सकते हैं जो वात प्र तो इस से पच्ने में इसको आसानी रहेगी और आपकी सहत के लिए भी जादा फायदे मंद होगा. इस तरह से अंडे को आइरवेद में सुपर फूड माना है जो की वात पित कप दोसों में काफी जादा लाबकारी होता है. इस तरह से हम बात करें थे आयरवेद में अंडे को सुपर फूड क्यों माना है और बालों में लगाने के क्या क्या करिस्माई फायदे होते हैं तो फिलाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही और मैं उम्मीद करता हूँ आज इस वीडियो के माध्यम से आज आपने कुछ ना कुछ नया सीखा होगा यदि वीडियों बताएगे जानकारी आपको अच्छी लगी आपने कुछ ना कुछ नया सीखा है तो प्लीज एक लाइक जरूर दीजेगा और यदि आप मेरे यूटूब चैनल पाज पहली बारा है या फिर अभी तक चैनल को सबस्काइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सबस्काइब भी करिएगा साथ में बैल आइकन को जरूर दवाएगा जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे तो फिलाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही यदि आप चाहते हैं बालों में अंडा लगाने के क्या नुकसान होत आप झाल